आज हम नया टॉपिक देखेंगे, that is shaft in series and shaft in parallel. तो उसके पहले हम पहले देख लेते हैं कि कंपोजिट शाफ्ट क्या होता है। तो देखिए, when two shaft of different diameter are connected to the, together to form one shaft is known as composite shaft. Composite shaft can be series और in parallel. अगर दो शाफ्ट ऑफ डिफरेंट डायमीटर को अगर हम कनेक्ट करके एक शाफ्ट अगर हम उसको बना लेंगे तो उसे हम क्या बोलेंगे, कंपोजिट शाफ्ट बोलेंगे। कंपोजिट शाफ्ट आपके series में भी हो सकते हैं और parallel में भी हो सकते हैं। अब Shafts in series, देखिए दो शाफ्ट आपके series में कब रहेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे दो शाफ्ट आपको दिखाया है, ये दोनों शाफ्ट किसमें है, series में है। तो देखिए when the driving torque is applied at one end, देखिए अगर हम ड्राइविंग टॉर्क एक एंड में लगाएँ and the resisting torque at the other end, यहाँ पे आपको रेजिस्टिंग टॉर्क अगर मिले, then the shaft are said to be connected in series. तो जब एक एंड पे आप ड्राइविंग टॉर्क लगाएँ और दूसरे एंड में आपको रेजिस्टिंग टॉर्क मिले तो इसको हम क्या बोलते हैं, Shafts किसमें है, आपके series में है। जब शाफ्ट आपके series में रहते हैं तो क्या होता है, in these, in, in such case each shaft transmit the same torque and the total angle of twist is equal to the sum of the angle of twist of the two shaft. अब देखिए जब शाफ्ट आपके series में रहते हैं तो total torque transmitted by both the shaft क्या रहता है, सेम रहता है। अगर ये टी टॉर्क ट्रांसमिट कर रहा है तो ये वाला भी टी टॉर्क ट्रांसमिट आपका करेगा। तो हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं कि T will be equal to T one will be equal to T two. अगर यहाँ पे टॉर्क टी लग रहा है तो यहाँ पे जो टी वन आएगा वो टी के बराबर होगा, यहाँ पे जो टी टू आएगा वो इस टी के बराबर होगा। मतलब इन दोनों में टॉर्क की वैल्यू क्या आएगी, सेम आएगी। और टोटल एंगल ऑफ ट्विस्ट अगर आप निकालें तो किसके बराबर होगा, theta will be equal to theta one plus theta two. अगर इसमें मान लीजिए ट्विस्ट कितना हो रहा है, थीटा वन हो रहा है, और इसमें ट्विस्ट कितना हो रहा है, थीटा टू हो रहा है, तो टोटल एंगल ऑफ ट्विस्ट कितना होगा, थीटा वन प्लस थीटा टू के बराबर होगा। तो ये हम समझे Shafts in series. अब हम देखते हैं Shafts in parallel.
देखिए, जब दो शाफ्ट आपके parallel में रहते हैं तो ये जो मैंने अरेंजमेंट बनाया है ये Shafts in parallel का बनाया है। ये क्या बोलता है? When the driving torque T is applied at the junction of the two shaft. देखिए हम यहाँ पे ड्राइविंग टॉर्क लगा रहे हैं जंक्शन पे, ये आपका ड्राइविंग टॉर्क हो गया। And the resisting torque T one and T two, ये देखिए यहाँ पे रेजिस्टिंग टॉर्क आपको मिल रहा है टी वन और T two at the other end of the shafts, then the shafts are said to be connected in parallel. यहाँ पे अगर ड्राइविंग टॉर्क मिले और इन दोनों जगह आपको क्या मिले, रेजिस्टिंग टॉर्क मिले, तो उसको हम क्या बोलते हैं, Shafts in parallel. और यहाँ पे देखिए ड्राइविंग टॉर्क यहाँ पे लग रहा है और यहाँ पे ये देखिए दूसरा एंड आपको नजर आ रहा है, यहाँ पे आपको क्या मिल रहा है, रेजिस्टिंग टॉर्क मिल रहा है। तो ये किसमें, series में है। और यहाँ पे ये दोनों शाफ्ट किसमें है, parallel में है। जब parallel में दो शाफ्ट रहेंगे तो क्या होगा, तो देखिए in such case the angle of twist is same for the both the shaft. यहाँ पे एंगल ऑफ ट्विस्ट क्या रहेगा, सेम रहेगा। अगर इस टॉर्क के कारण यहाँ पे ट्विस्ट कितना हो रहा है, थीटा वन, और इसके कारण टी के कारण यहाँ पे ट्विस्ट कितना हो रहा है, थीटा टू, तो यहाँ पे theta one will be equal to theta two होगा, theta one will be equal to theta two. और टोटल टॉर्क कितना होगा यहाँ पे, टोटल टॉर्क ये टी किसके बराबर होगा, T one plus T two के बराबर होगा। यहाँ पे टॉर्क आपका सेम रहेगा, यहाँ पे टी वन टी टू के बराबर होगा, लेकिन यहाँ पे टोटल टॉर्क टी किसके बराबर होगा, T one plus T two के बराबर होगा। और यहाँ पे एंगल ऑफ ट्विस्ट क्या होगा, theta one will be equal to theta two. देखिए हो सकता है कि शाफ्ट आपके series में हो और प्रॉब्लम में दे के रखे कि थीटा वन इसमें जो ट्विस्ट हो रहा है और इसमें जो ट्विस्ट हो रहा है वो दोनों बराबर हैं, वो दोनों क्या हैं, बराबर है। प्रॉब्लम अगर दे के रखेगा तो उस केस में हम लेंगे theta one will be equal to theta two, ठीक। अगर प्रॉब्लम में नहीं दिया है तो थीटा वन थीटा टू क्या होता है, डिफरेंट आता है। कब, जब शाफ्ट आपके series में होते हैं। लेकिन जब शाफ्ट parallel में होता है तो ये कंपल्सन है कि theta one will be equal to theta two, ठीक। और यहाँ पे टोटल टॉर्क कैसे निकालेंगे, T one plus T two करके। अब हम इस पे कुछ प्रॉब्लम्स देखते हैं।